दोस्तों, सभी बीमारी पहले हटाओ हमारे चैनल के माध्यम से, नहीं तो पैसा कमाओगे तो क्या बचाओगे और क्या खाओगे। दोस्तों चलिए इस कमाल की वीडियो को हम अभी और इसी वक्त शुरू करते हैं, तो ध्यान से सुनिएगा। सवाल नंबर एक, बायां अंग की लकवा रोग कैसे जल्दी ठीक होता है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब मेरे दोस्त जरूर कीजिएगा। दोस्तों इसका सही आंसर है बायां अंग में लकवा मारता है जर्सी गाय का दूध खाने से और ज़्यादा ठंडा सामान खाने से। तो ज़्यादा ठंडा भी नहीं खाना है और ज़्यादा गर्म भी नहीं खाना है। गर्म सामान खाने से दहिना अंग में लकवा मारता है और ज़्यादा ठंडा सामान खाने से बायां अंग में लकवा मार देता है। तो दोस्तों अगर किन, किसी भी आदमी को अगर बायां अंग में लकवा मार दिया है तो क्या करना है, आपको त्रिफला का चूर्ण लेना है। सौ ग्राम हरे, सौ ग्राम बहेरा, सौ ग्राम उसमें आंवला का चूर्ण बना करके और उसमें पच्चीस ग्राम काला नमक, ये चार को पीस कर कूट करके शीशी में भर करके रख देना है और खाना खाने के बाद में खाना है। जो लोग खाते हैं उनको तो पहले लकवा की बीमारी नहीं होती है अच्छे लोगों को, और जिनको मार दिया है उन लोगों को खाना खाने के बाद में खाना है, पहला नंबर। और दूसरा नंबर, भैंस का दूध खाना है उनको। और हाथ में और पैर में जो है वो लहसुन और तेल जो है वो गर्म कर लेना है, धीमी आंच पे पका लेना है और शीशी में भर करके रख देना है और सुबह और शाम को लगाना है। ऐसे करने से एक महीना में रोगी ठीक हो जाता है। उसको जर्सी गाय का दूध जो है वो जीवन में भूल करके भी कभी नहीं देना है उस रोगी को। उसको सिर्फ गर्म सामान खिलाना है। कब तक? जब तक वो आदमी जी पाता है तब तक, नहीं तो फिर दोबारा मार सकता है। तो इस बातों पर जरूर ध्यान दीजिएगा। और लेटरिन बाथरूम जो है उस समय समय पर जाना पड़ेगा दोस्तों ऐसे रोगियों को। सवाल नंबर दो, मेथी साग खाने से कौन बीमारी शरीर में उत्पन्न नहीं होती है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब मेरे दोस्त जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों इसका सही आंसर है बवासीर की बीमारी नहीं होता है मेथी साग खाने से। अगर आपको बवासीर की बीमारी हो गई है तो मेथी साग भी खाइए और एक गिलास दूध ले लीजिए छोटी गिलास में, और सुबह के समय में सिर्फ क्या करना है, उसमें आधा टुकड़ा नींबू निचोड़ देना है सुसुम दूध में और तुरंत पी जाना है। ऐसे दस दिन अगर आप करते हैं तो आपकी बवासीर की नामो निशान मिट जाएगा। और दोस्तों आपको क्या करना है कि पान लेना है पत्ता और एक गोल मरीच क्या करना है कि पीस लेना है और उसको भी खाना है। ऐसे करने से आपको बीमारी पाँच से छः दिन में तुरंत मिट जाएगा हमेशा के लिए। दोस्तों सवाल नंबर तीन, ज़्यादा आयोडीन नमक खाने से कौन कौन बीमारी शरीर में उत्पन्न हो जाती है और उस समय पैसा जो है उस सब लग जाता है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब मेरे दोस्त जरूर कीजिएगा।
दोस्तों इसका सही आंसर है ज़्यादा आयोडीन नमक खाने से दाहिने अंग में लकवा मार देता है और खून भी पानी हो जाता है, इसीलिए ज़्यादा नमक नहीं खाना चाहिए और खाना के ऊपर से भी आयोडीन नमक नहीं खाना चाहिए दोस्तों गर्मी के मौसम में। सवाल नंबर चार, किडनी की सफाई करना हो तो क्या करना चाहिए? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब मेरे दोस्त जरूर कीजिएगा कि ऐसी जानकारी डायरेक्ट आप तक पहुंचती रहे और मिलती रहे। दोस्तों इसका सही आंसर है अगर आपको किडनी की सफाई करनी है तो आपको दूध लेना है एक गिलास, उसको औंट देना है थोड़ा सा हल्दी डाल करके और रोज रात के समय में दस दिन पीना है। ऐसे किडनी की सफाई जो है वो पूरी अच्छी तरह हो जाएगी दोस्तों। सवाल नंबर पाँच, खाना खाने से पहले क्या करना चाहिए? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब मेरे दोस्त जरूर कीजिएगा ऐसे वीडियो रोजाना देखने के लिए। दोस्तों इसका सही आंसर है खाना खाने से पहले कोई भी खाना और पानी को अच्छी तरह जांच कर लेना चाहिए और थाली को भी जांच करना चाहिए और हरी मिर्च को भी जांच करना चाहिए, क्योंकि बाजार में जितनी भी सामान उपजाई जाती है वो ज़्यादा खाद खरीद देकर के उपजाई जाती है। और दुनिया का कोई भी सब्जी है या भात है, रोटी है, चावल है, गेहूं है, वो तीन प्रकार की होती है दोस्तों। एक होती है बाएं फालिस जिनको मार दिया है उनको खाने वाला, एक होती है दाहिने फालिस जिनको मार दिया है उनको खाने वाला, और एक अच्छा वाला होता है। तो इन सभी बातों को ध्यान में जरूर दीजिएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you दोस्तों।